Hello students, welcome back to my channel, your channel Puneet sir ki pathshala। और आज लेके आ गया हूं class 8 chapter number 9 algebraic expression and identities की एक्सरसाइज 9.5 का क्वेश्चन नंबर 4। इसके पहले 1 2 3 क्वेश्चन नंबर 1 2 3 हम कर चुके थे, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, और लिंक मैंने पूरी की पूरी प्लेलिस्ट करी है, तो आप 1 वीडियो से लेकर फिफ्टींथ वीडियो तक देख सकते हैं और फिर इस सिक्सटींथ वीडियो पर आ सकते हैं इस चैप्टर का। बिना देरी किए इस लेक्चर को शुरू करते हैं माय डियर। तो जैसे कि क्वेश्चन आपको दिख रहा है, सिंप्लीफाई करना है, जितना सिंपल बना सकते हो उतना सिंपल बना दो, बस यही सवाल है। तो पहला सवाल अगर मैं लूं, और पहला सवाल है A square minus B square, A square minus B square का होल स्क्वायर। अगर आपको दिखे तो अब यहां पर A minus B whole square नहीं है, A square minus B square का होल स्क्वायर है। तो इसको कंपेयर करेंगे, इसके पहले वाले लेक्चर्स में भी मैंने कंपैरिजन बताया था। तो इसको क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। कंपेयर किससे करेंगे, A minus B the whole square के फॉर्मूले से कंपेयर करेंगे। जो फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर, ओ सर प्लस नहीं आता, A square minus two A B plus B square. बहुत शानदार, एक नंबर। अब ये जो है कंपैरिजन वो किससे किया, इससे किया। तो ए की जगह क्या लिखा हुआ है आज, ए की जगह सर लिखा हुआ है ए स्क्वायर और बी की जगह लिखा हुआ है बी स्क्वायर। खत्म कर दो सवाल, क्या करना है, ए की जगह ए स्क्वायर रख दो, यानी ए स्क्वायर की जगह ए स्क्वायर का स्क्वायर। देखो खेल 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 देखो खेल देखो, यानी A square minus B square का होल स्क्वायर को जो लिखेंगे, जो सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखेंगे, वो लिखेंगे ए की जगह ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर, ए की जगह ए स्क्वायर का square minus two A square B square plus B square का square, and can be written as A की power 4 minus two A square B square plus B की पावर 4। अब बोलोगे सर पावर 4 कैसे आई, भाई ए की पावर की पावर तो ए की पावर 2 इंटू 2 तो 2 टू ज़ा 4। जैसे मैंने बताया था ना, ए की पावर एम की पावर एन, तो ए की पावर एम इंटू एन। बहुत खूबसूरत, समझ में आया, बहुत बढ़िया। तो ये सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ गया है, ये जो स्टेटमेंट आई है ये सिंप्लीफाइड है, ठीक है। अगला कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2, बहुत बढ़िया, क्वेश्चन नंबर 2 कर लेंगे। टू एक्स प्लस फाइव का whole square minus two x minus five का होल स्क्वायर, तो टू एक्स प्लस फाइव का whole square minus two x minus five का होल स्क्वायर। अब मेरे प्यारे बच्चों एक बात समझना, इसको दो तरह से कर सकते हैं। यहां पर ए है, यहां पर बी है। A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है, मैं यहां लिख देता हूं A square minus B square का, यहां नहीं लिखते हैं क्योंकि दिखेगा नहीं मेरे ख्याल से, तो मैं एक काम करता हूं यहां लिख देता हूं, नीचे की तरफ यहां लिख देता हूं। देखो अब एक बात बताओ, A square minus B square का फॉर्मूला क्या है? A square minus B square equal to A plus B into A minus B. बहुत बढ़िया। तो आपको ए की जगह क्या दिख रहा है सर? ए की जगह मुझे दिख रहा है टू एक्स प्लस फाइव, और बी की जगह क्या दिख रहा है? बी की जगह दिख रहा है टू एक्स माइनस फाइव। कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि इसको A plus B whole square के फॉर्मूले से खोलो और इसको A minus B whole square के फॉर्मूले से खोलो। कंपेयर करो A plus B whole square के और कंपेयर करो A minus B whole square, दोनों तरह से कर सकते हो आप, ऐसे भी कर सकते हो और ऐसे। मैं सिंप्लीफाइड फॉर्म में जो बच्चे सोचते हैं ना वैसे करता हूँ। इसमें बच्चे डायरेक्ट बोलते हैं sir A plus B whole square का फॉर्मूला, फिर माइनस साइन लगा दो और A minus B whole square, तो कर देता हूँ। देखो कैसे अब कंपेयर करना है इसको A plus B whole square, तो ए की जगह क्या है टू एक्स और बी की जगह क्या है फाइव, तो कर दो ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर प्लस टू फॉर्मूले का A into B plus B square, B का स्क्वायर फाइव का स्क्वायर। बहुत शानदार। अब लगा है माइनस, और माय डियर स्टूडेंट एक बेसिक बताता हूं मेरे प्यारे बच्चों, एक बेसिक बताता हूं कि जब भी माइनस साइन आए तो एक ब्रैकेट का इस्तेमाल कर लो, कॉम्प्लीमेंट्री एक ब्रैकेट का इस्तेमाल कर लो। अब देखो A minus B whole square, तो ए की जगह क्या है टू एक्स का whole square A square minus two फॉर्मूले का A into B plus B square, तो प्लस बी स्क्वायर मतलब फाइव का स्क्वायर और ब्रैकेट कर दो क्लोज। ये माइनस साइन का मल्टीप्लाई है इसके साथ। जब भी माइनस साइन का मल्टीप्लाई आता है ना बेटा, तो एक ब्रैकेट ले लेना चाहिए। उसका कारण है क्योंकि माइनस साइन प्लस को चेंज कर देता है माइनस में और माइनस को चेंज कर देता है प्लस में। इसका ध्यान हमें रख लेना है ताकि हमारा कैलकुलेशन कभी खराब ना हो एल्जेब्रा में। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखो टू का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर एक्स स्क्वायर, बहुत शानदार। फाइव टू ज़ा टेन, टू ज़ा ट्वेंटी एक्स, बहुत बढ़िया, plus of twenty five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब लगा दो माइनस साइन, बहुत शानदार, और ले इसको पूरा सॉल्व करो, फिर माइनस साइन का मल्टीप्लाई अंदर करना। तो ये हो जाएगा फोर एक्स का whole square, sorry four x x square minus two two ज़ा फोर फाइव ज़ा twenty x plus of five five ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब एक स्टेप और बढ़ गई आपकी, बस आपको क्या करना है, आपको ये तो एज इट इज लिखेंगे और माइनस साइन का अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो खूबसूरती देखना, ये माइनस प्लस के साथ मल्टीप्लाई हुआ तो माइनस हो गया, ये माइनस माइनस के साथ मल्टीप्लाई हुआ तो प्लस, यानी माइनस को कर देता है प्लस और प्लस को कर देता है माइनस, माइनस साइन। बहुत बढ़िया। Four x square plus of twenty x plus of twenty five minus of four x square minus minus plus of twenty x minus plus minus of twenty five. अब देखो, अब सिंप्लीफाई और सिंप्लीफाई हो रहा है और सिंप्लीफाई हो रहा है, तो फोर एक्स स्क्वायर प्लस का और फोर एक्स स्क्वायर माइनस का तो हो गया कैंसिल, Two twenty x, twenty x plus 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 हो जाएंगे और प्लस पच्चीस माइनस पच्चीस हो गए, कैंसिल आउट, बचा कितना twenty x plus twenty x, forty x. अब आप देखो कि इसको समझना इजी है या इसको ज्यादा समझना इजी है। ऑब्वियसली इसको सिंप्लीफाई करके लेके आए तो इसको सिंप्लीफाइड वर्जन कहते हैं, इसको सिंप्लीफाइड वर्जन नहीं कहेंगे। यानी इसको समझना बहुत ईजी है। फोर्टी एक्स और two x plus five the whole square minus two x minus five the whole square, इसको इसके बराबर लिख सकते हैं, यानी this will be equal to forty x. बहुत शानदार। अच्छा एक काम करें, एक काम करें, इस फॉर्मूले से ट्राई करें, क्या ये आता है, देखते हैं, देखते हैं। A square minus B square, तो ए की जगह क्या है, ए की जगह आज है टू एक्स प्लस फाइव और बी की जगह है टू एक्स माइनस फाइव। बहुत शानदार। तो A plus B A minus B कर दें, कर दो सर। ए की जगह two x plus five plus two x minus five, बहुत शानदार। अब प्लस के साथ मैंने ब्रैकेट नहीं लिया, माइनस के साथ ब्रैकेट लूंगा, इनटू इनटू कर दो, क्या होगा two x plus five A minus B, अब माइनस के लिए एक ब्रैकेट ले लिया जो होगा टू एक्स माइनस फाइव। बहुत बढ़िया। अब माइनस साइन का अंदर मल्टीप्लाई होगा, ब्रैकेट क्लोज होगा, तो two x plus two x कितना होगा फोर एक्स, तो ये हो जाएगा फोर एक्स और फाइव से five cancel, four x into, अब देखो माइनस साइन का मल्टीप्लाई, देखो टू एक्स टू एक्स और हमारा हो जाएगा टू एक्स प्लस फाइव, कितना हो जाएगा two x plus five minus two x plus five. बहुत बढ़िया। तो टू एक्स से two x cancel, five plus five कितना होता है टेन, तो four x into ten, four ten जा फोर्टी एक्स। सर ये भी फोर्टी एक्स आ रहा है, ये भी फोर्टी एक्स आ रहा है, बिल्कुल आंसर एब्सोल्युटली करेक्ट। दोनों तरीके से मैंने तुमको समझा दिया, समझ में आया? फोटोकॉपी कर लो, दिमाग में भी, कॉपी में भी, दिल में भी, गुर्दे में भी, लीवर में भी, शाबाश। और अगला सवाल करते हैं, बहुत खूबसूरत। अगला सवाल खुद ट्राई करो, एक काम करो वीडियो पॉज करो, ट्राई करो। पहले चार कमेंट मेरी तरफ से दिल, और कमेंट फर्स्ट सेकंड थर्ड मत करना, अच्छा लगे तो कमेंट करना, नाइस लिख देना, जो तुमको समझ में आए। हाँ, अगर जिसने कमेंट करके लिखा कि सर मैंने क्वेश्चन ट्राई किया था पॉज करके, उसको भी मेरी तरफ से दिल रहेगा, लेकिन पहले चार कमेंट जल्दी फटाफट। आ, इसको मिटा देता हूं सर, इसको भी मिटा देता हूं, थोड़ा बोर्ड साफ दिखे हमारा, बहुत शानदार, एक नंबर। अब क्या अगला सवाल ले लेते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री है third one, seven m minus eight n the whole square plus seven m plus eight n the whole square. बहुत सिंपल है, इसको a minus b whole square और इसको a plus b whole square के फॉर्मूले से खोल दो। यहां पर a square minus b square नहीं लग सकता क्योंकि बीच में क्या है, प्लस है। तो a की जगह क्या है सेवन एम, तो a square Minus two a b plus b square plus. अब आपको ब्रैकेट लेना हो तो ले लो, नहीं लेना है तो मत लो, लेकिन मेरे हिसाब से मानो तो कोई भी साइन हो, चाहे प्लस हो या माइनस हो, ब्रैकेट ले लिया करो। तो मैंने ले लिया ब्रैकेट। फिर वही a plus b whole square, तो a square plus two a b, तो two into a into b और फिर बीच में आएगा प्लस बी स्क्वायर। बहुत बढ़िया, और ये हमारा ब्रैकेट हो गया क्लोज। ठीक है, अब इसको खोल दो, सेवन सेवन ज़ा forty nine m square minus of seven two ज़ा फोर्टीन इंटू एट, तो फोर्टीन इंटू एट अलग से करके देख लो, फोर्टीन एट एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट वन ज़ा एट प्लस टू टेन इलेवन, बहुत बढ़िया, हंड्रेड एंड ट्वेल्व, तो ये आएगा hundred and twelve m into n plus of eight eight ज़ा सिक्सटी फोर एन स्क्वायर। शाबाश। अब प्लस है तो हमको साइन भी आगे प्लस ही plus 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 plus, सारे प्लस है तो प्लस ही लिख दो। सेवन सेवन ज़ा forty nine m square plus of hundred and twelve m n plus of sixty four n square. बहुत शानदार, ये हो गया हमारा और सिंप्लीफाइड। अभी और सिंप्लीफाइड हो सकता है, प्लस से माइनस कैंसिल, देखो प्लस से माइनस से प्लस कैंसिल हो गया, फोर्टी नाइन एम स्क्वायर और यहां पर भी होगा forty nine m square, forty nine plus forty nine ninety eight होता है, करके देख लो, forty nine plus forty nine, nine to ज़ा एटीन, फोर टू ज़ा eight plus one nine, ninety eight, ninety eight m square, बहुत शानदार। और sixty four plus sixty four, sixty plus sixty one twenty और एट वन ट्वेंटी एट, करके देख लिया करो, बहुत शानदार, one twenty eight n square and this is your answer I guess. करके देख लो सिक्सटी फोर, और एक बार क्रॉस चेक करने में कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया। अब ये देखो, ये और ये दोनों में से कौन सा सिंप्लीफाइड है? सिंप्लीफाइड। हमारा क्वेश्चन भी बोलता है सिंप्लीफाई करो, सिंप्लीफाई कर दिया और हो गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर चौथा, चौथा सवाल लेके आ रहे हैं हम, ये सेम है यार, ये सेम है, इसकी तरह ये आप कर लो, बस इसमें दोनों में एक में m इधर है फोर के साथ और यहाँ m है फाइव के साथ, करके देख लो यार, कोई दिक्कत नहीं है। आम, मैं सिक्स्थ वाला कर रहा हूं आपके लिए, बाकी दो आप ये वाला और ये वाला आंसर करके आप मुझे कमेंट करेंगे कि हाँ सर हो गया कि नहीं। पॉइंट वाला कर दूं, चलो पॉइंट वाला कर देता हूं। फोर फिफ्थ वाला मैं कर रहा हूं, फिफ्थ वाला मैं कर रहा हूं। Two point five, two point five P minus one point five Q the whole square minus minus one point five P, one point five P minus two point five Q the whole square. बहुत बढ़िया, देखो दोनों में A minus B whole square लगेगा, बीच में माइनस है, तो A square minus B square वाला फॉर्मूला लगा के देख लो ना। देखो A square minus B square, A की जगह क्या है, देखो A square minus B square equal to A plus B into A minus B, लगा दो। ए की जगह क्या है, अभी ए से कंपेयर करो तो ए की जगह कंपेयर करें तो यह है 2.5 पी माइनस 1.5 क्यू, बहुत बढ़िया। अच्छा बी की जगह कंपेयर करें तो बी की जगह क्या है, 1.5 पी माइनस 2.5 क्यू। बस आपने ए और बी रख दिया, खेल हो गया सवाल का। यहां से कंपेयर कर दिया तो आप रख दो A square minus B square का फॉर्मूला ए प्लस बी, ए की जगह 2.5 पी माइनस 1.5 क्यू, ये हो गया ए प्लस बी। तो प्लस लगा के ब्रैकेट ले सकते हो, लेकिन प्लस साइन कभी चेंज नहीं करता, माइनस साइन चेंज करता है, इसलिए माइनस साइन के साथ ब्रैकेट लेना चाहिए। बी की वैल्यू 1.5 पी माइनस 2.5 क्यू। मैंने अब इतना बड़ा फॉर्मूला ना खोल के मैंने direct A plus B A minus B लगा दिया, जहां लग सकता वहीं लगा देंगे। अब ब्रैकेट ए को ले लो, अभी हो गया A plus B, A minus B ले लो तो ए, ए कितना है 2.5 पी माइनस 1.5 क्यू, ठीक है, ये हो गया ए माइनस, तो माइनस के साथ एक ब्रैकेट ले लो, माइनस के साथ एक ब्रैकेट लोगे तो क्या आएगा 1.5 पी माइनस 2.5 क्यू। खूबसूरत, एक नंबर, शानदार। अब देखो, अब देखो पी पी वाले को प्लस कर लो, क्यू क्यू वाले को भी प्लस कर लो, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है। तो 2.5 पी 1.5 पी, तो 2.5 1.5 कितना होगा भाई, जीरो हो गया ये और दो चार, फोर पी, तो ये हो गया फोर पी माइनस, अब कर लो 1.5 और 2.5, तो 2.5 1.5 क्यू, तो ये भी कितना हो जाएगा 4, है ना, तो ये भी हो गया फोर क्यू, तो four P minus four Q, minus minus plus, और साइन का आएगा, आएगा माइनस का। बहुत शानदार, इनटू, बिल्कुल ध्यान से करना है। अभी यहां माइनस प्लस मत करना, क्यों? क्योंकि सर ब्रैकेट लिया हुआ है। अब ब्रैकेट को ओपन करो पहले, सबसे पहले तो 2.5 पी माइनस 1.5 क्यू, अब bracket minus plus minus 1.5 P, minus minus plus 2.5 Q. बहुत शानदार, अब क्लियरिटी आ गई। जब भी माइनस साइन आएगा तो ब्रैकेट ले लेना, ठीक है। अब क्या है आखिरी, 4p माइनस फोर क्यू, बहुत बढ़िया, into 2.5p माइनस 1.5p, 2.5 माइनस 1.5 0 1, यानी सिर्फ बचेगा p, ठीक है, सिर्फ बचेगा p। अब क्या और क्या, 2.5p और इन दोनों को माइनस प्लस माइनस कर दो, तो 2.5 में से 1.5 क्यू जाएगा तो कितना बचेगा, 2.5 और 1.5, तो अगेन वही बचेगा क्यू, और वो भी प्लस का, पी प्लस क्यू, शानदार।
अब तुम्हारा मन करे तो तुम ऐसा कर लो, 4 कॉमन ले लो, 4 common P minus Q into P plus Q. बहुत शानदार, ये और सिंप्लीफाइड वे में है। अब आपकी किताब में अगर और सिंप्लीफाइड वे में है तो आपको कुछ नहीं करना है, P plus Q P minus Q का फॉर्मूला लगाते हो तो 4 into P square minus Q square, और यहां से 4 का multiply 4 P square minus 4 Q square, and this is your answer. ठीक है, इसको छाप लो जल्दी फटाफट। और ये वाला आपके लिए होमवर्क है और ये वाला आपके लिए होमवर्क है, मैं सिक्स सेवेंथ वाला कर देता हूं। ठीक है, फटाफट 1 2 3 फोटोकॉपी करो फटाफट। शानदार, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? ठीक है, नहीं आ रहा है तो कमेंट कर दो। और हाँ, कुछ बच्चे बोल रहे थे सर कि साइंस की सीरीज लेके आओ, लेके आएंगे, 100% लेके आएंगे। साइंस की जो भी वीडियो डले हैं अभी देख लो, क्योंकि अभी मैं सोच रहा हूँ कि पहले मैथ्स का जितना भी कवर करवा सकता हूँ करवा दूँ। और मैंने हाँ कुछ पोल्स भी लिए हैं अपने कम्युनिटी में, तो प्लीज़ वहाँ पर वोट करते रहो, क्योंकि उनके उन वोट्स के आधार पर ही मैं अपने नेक्स्ट वीडियोस को लेके आऊँगा आपके सामने। बहुत शानदार। सेवेंथ वाला सवाल इस एक्सरसाइज का आखिरी सवाल, ठीक है, तो देखें जरा सेवेंथ वाला सवाल, बहुत शानदार। M square minus N square M the whole square. शानदार, देखो M square minus N square M का whole square plus two M cube N square. बस अब इसको सॉल्व करना है। इसको कैसे सॉल्व करना है? देखो ए की जगह क्या है एम स्क्वायर, बी की जगह क्या है एन स्क्वायर एम। तो पहले इसको फॉर्मूले से खोल दो। किस फॉर्मूले से? A minus B whole square is equal to A square minus two A B plus B square. Compare कर दो, ए की जगह एम स्क्वायर, बी की जगह क्या रखेंगे एन स्क्वायर एम, और हो गया सवाल हलवा। ए की जगह एम स्क्वायर, तो एम स्क्वायर का स्क्वायर माइनस टू फॉर्मूले का M square N square M plus N square M the whole square, और साथ में ये कॉम्प्लीमेंट्री तुम्हारे पास नमक आ रहा था M cube N square, two M cube N square. बहुत बढ़िया, शानदार, समझ में आ रहा है। अब एम स्क्वायर का एम स्क्वायर तो एम की पावर 4, ए की पावर एम की पावर एन, ए की power M into N, exponent and power, minus two M into M square तो हो जाएगा two M cube N square plus N की पावर 2 की पावर 2 तो हो जाएगा एन की पावर 4 एम की पावर 2 प्लस टू एम की पावर 3 एन की पावर 2, ये अलग से लिखा हुआ था। अब सिंप्लीफाई कर रहे हैं तो बेटा प्लस से पूरा माइनस कैंसिल हो गया। अब आप बोलोगे सर कैसे, इसके साथ two M cube N square और इसके साथ two M cube N square दोनों सेम थे, एक प्लस का एक माइनस का कैंसिल कर दिया, बचा क्या हलवा, एम की पावर 4 प्लस एन की power 4 M square is the answer and more simplified version of this.
Clear? So this is the end of the question number 4। उसके 7 पार्ट थे, 2 होमवर्क दिए आपको, दोनों होमवर्क करने, खुद से ट्राई करना, नहीं बनेगा तो वापस लेके आना। अगले वीडियो में मैं इसको दोनों क्वेश्चंस को फिर से करवा दूंगा अगर आपके कमेंट्स आते हैं तो, नहीं तो अंडरस्टूड रहेगा कि आपको इतना तो आ गया। ठीक है, तो इस लेक्चर को मैं यहीं करूंगा एंड। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो puneet sir ki pathshala। जय हिंद।